असी घटना के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ जो एक भाई और भाई के पीछे जान दे देता है लेकिन एक ऐसा कलिगु में हत्यारा भाई हुआ जिसने पने भाई भावी बहनोई और मित्र की जाली उस डड़के की जाली जिसने जब अपने हातों पर मेहन्दी रच जाई तो ना जाने उसके दिल में कौन-कौन से खयाल होंगे लेकिन इस दुस्त ने सारे अरवानों पर पानी फेड़कर एक भाई के नाम पर कलंक लगा दिया ये हादसा दिश्टिक मेहन्पुरी ठाना इसनी ग्राम गोकुलपुर असरा राता है घर से हस हस के डोली चली ससुदे में अरती चली घर से हस हस के डोली चली जाके ससुरे में अरती चली जाके ससुरे में अरती चली और बताया रस्म की हल्दी पड़ी न फीकी रस्म की हल्दी हातोची न चुटी में दी हातोची रस्म की हल्दी पड़ी न फीकी रस्म की न चुटी में दी हातोची चली ना कंगन की गाठे खुली जा कि ससुरे मी अरती जली है जा कि ससुरे मी अरती जली घर से हस हस के डुलिया चली जा कि ससुरे मी अरती जली जा कि ससुरे मी अरती जली वारे परमात्मा ऐसा थुक और ये द्रस आशा करता हूँ किसी को न दिखाएं आसमिनन की पूई ना पूरी आसमिनन की दिम की बातें लही अधूरी दिम की बातें आसमिनन की पूई ना पूरी दिम की बातें लही अधूरी दिम की बातें ना सिर से चुनरिया हटी जाके ससुरे मी अरती जली है जाके ससुरे मी अरती जली ही जाकी और हर आँखों में दीखे पानी हर आँखों में बन कर रह गई नई कहानी बन थे रह गई अर आँखों में दीखे पानी बन कर रह गई नई कहानी बन थे रह गई एक घट ना ये ऐसी घटी जाके ससुरे मी अरती जली घर से हस हस के डोली जली जाके ससुरे मी अरती जली हाँ जाके ससुरे मी अरती जली हर जाके ससुरे मी अरती जली जली